आज कीजे, बोल साचे दर्वार कीजे, शिरी नम्रीन वासी बगवान कीजे, द्याल परम्हंस द्याल माराज कीजे, घट घट वासी बगवान कीजे, इस्ट देव बगवान की परम्प्रियात्मों आज हम सब यहां पर इकठे हुए उस मालिक के शिरी चर्णों में अपनी हाजिरी लगाने के, वैसे भी आज कल अधिकमास चल ला साइख, अधिकमास का मतलब क्या हो, और यह किस ने बनाया,ंग मैंने तो ने बनाया, आपने बनाया उँ तो पहले हैं ने जोड़ें, आपने बनाय या सुरेश ने, नहीं, भाईया ने, किसी ने ने बनाए, जब मुंदा से शायद बनाओ, किसी ने बनाओ, महत्मा जी ने बनाया हो, यह बना सकते हैं, प्यारे, सब से पहले तो इसको कुछ लोग लौंद का महिना भी कहते हैं, कुछ इसको अधिक मास भी कहते हैं, लेकिन इ आपके इस धराधाम पर एक दानव हुआ है, हिरनकश्यप, उसने ब्रह्मा जी की बेहत तपस्या की, और खुश हो गए प्रभू, और ब्रह्मा जी से जब आशिरवाद देने के लिए ब्रह्मा जी आए, तो उसने कहा कि कुछ, मांग ले बेटा, तुन्हें बड़ी कठिन साधना भी की है, बोला मुझे अमर होना है, पता नहीं सब दानव अमर का ही मांगते हैं, पर हो नहीं पाते हैं, तो अब अमर होना, ब्रह्मा जी बोले बेटे हैं, इस धर्ति पे जो आया है, वो यहां से जाएगा, जाएगा, और जाना कहीं नहीं है, क्योंकि यह शरीर पांच तत्वों का बना हुआ है, और पांच तत्व धीरे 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 जब छेन होने शुरू हो जाते हैं, तो भलास्त में तत्व तत्वों में समा जाते हैं, रोशनी हमारी सूरज का तत्व है, ये सुविद से जा मिलती है, आवाल हमारी आकाश का तत्व है, आकाश से जा मिलती है, इस तरह ये और मिट्टी श्रीरी है, आत्मा अजर अमर्ड अभिनाशी है, तो उन्होंने कहा भी तुम ये धीरे-धीरे जो तत्व हैं धीरे-धीरे कमजोर होते चले जाते हैं, तो एक स मुझे अमर्ता का बर्दान देखते हैं तब ठीक है नहीं तो आप जा सकते हैं पिर मैं कुई और भर भर पकड़ूँगा भोले लाप पकड़ूगा उसनों ने कहा ब्रह्मा जी ने कि ठीक है बिटा तुमें हम अमर्ता का बर्दान देंगे और तुम कुछ कंडीशन मांग़े कि ऐसी कंडीशन जब तक ना होएं मैं तब तक ना मरूँ तब आप सब जानते हो उसने कहा जी मैं ना दिन में मरू ना राप ना ऊपर मरू ना नीचे मरू ना अश्तर से ना श्रस्तर से, ना मालव से, ना ज्यांगर से, और मैं ये तुम्हारे बनाएगए इन बारा महितों में परी ज़ती में. अब स्थिती बदली, प्रहलाद का जनन हुआ और वो तो नारायन का हर बगत है। जहे शरीयरी तुम भी बोले मिल जाए रहालो हो जह झे चरियरी जहे उड़ाज परेवाने के लिए उनोने क्या नहीं किया लास्ट में प्रहलाज ने कहा टिताशी याप भोल वह रहालाज настермodelे के तो देखिये लेकिन समय बड़ा बलवान लास्ट के समय सब जानते हैं हो इलका दहन कभी हो गया और वो सारी घटनाएं घटने के बाद लास्ट हम अपनी बात पर आते हैं तो उस वक्त यह अधिक मास भगवान ने एक महिना ही बढ़ा दिया 12 महिनों में नहीं जाना ना चलो 13 मां चलाएंगे तो यह 13 महिना अधिक मास उस समय तक चला तो वह जो है खंबे की बात आई जानते हो सब और आनिक बात है और खंबे को तोड़ा गया और खंबे मेंसे पर लाइए और उन संदिया का समय था ना दिन था ना रात थी और हिर्ना कश्यप को उनों ने पकड़ के अपनी जान पे बठा लिया कहते देख वेटे देख सारी शर्टें पूरी है और अगर कोई शर्ट तेरी रह गई हो तो बता दे ना दिन है ना रात है तू ना अंदर है ना बाहर है देहलीज में है और बारा महिनों में यह वो महिना ही नहीं है यह तेरे महां अधिक मास अलग कर दिया है इस अधिक बना दिया ना तो अलग हो गया यह अधिक मास है और ना मैं मनुश हूं ना मैं जानवर हूं सिर्थ शेर कोई शर्ट तेरी बच गई हो तो बता दे वो चुप हो गया और उसी वक्त की उन्होंने उसका खलेया कर दिया तो ये अधिक मास अब से बना अगर इसका हम दूसरी साइड देखे तो हम ये भी सोच सकते हैं इन बारा महिनों में कह दिया जाए भजन कर लो ये टाइम नहीं ह कुछ ससंग कर लो जी टाइम नहीं है तो भगवान ये भी कहते है टाइम नहीं है मैंने तेरवा महिना बना दिया अब तो कर लो ये तुम्हारे कुछ टाइम ना होने वाले अलग से रहे लेकिन जीव बहुत ही अपनी किसम का है उसको समझ में थोड़ा देल से आती है जब वक्त निकल जाता है प्यारे वो जो इसको कुछ लोग लोंग का महिना भी और अधिक मास को बड़ी एक अंदर से गलानी हो गई कि बताओ ये जब जब भी मैं आऊंगा चार साल बाद आता है तो कहता है मैं जब भी आऊंगा तो लोग मुझे खत्यारा महिना कहेंगे क्योंकि मेरे ही महिने के अंदर उसकी जो है लेत पूलिए तो उसने जब भगवान विश्णु से अपनी अर्ज लगाई है तो भगवान विश्णु ने उसको आशिरवाद देते हुए कहा नहीं तुझे लोग हत्यारा नहीं कहेंगे आज से तेरा नाम है प्रुशोतम मास और तेरे इस महिने के अंदर जो जितना ज़्यादा भजन भगती पुजा पाठ ये सब करेगा वो उतना ही मेरे करीब होता चला जाएगा तो ये रहा तुम्हारा अधिक मास अर्था प्रुशोतम मास प्यारे जीव ससन में भी आता है भजन भी करता है पाठ भी करता है पूजा भी करता है लेकिन जीव के अंदर शांती नहीं है ऐसा मत सोच रहा है अपनी बेटी का नाम भी शांती लग जाते है ऐसा कुछ नहीं है है आप बता दीदें जो सब हाथ वो खड़ा करता है जिसको टोटल किसी भी किसम के से अशांती नहीं है बिल्कुल वो शांता है तो नहीं ऐसा शूर भी जरहा हाथ खड़ा करें बाई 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 जो सारी बैढ़ गे चुप चाप हर किसी वेत्ती को कहीं ना कहीं कोई ना कोई अशांती पड़ी हुई है कारण हमारा तरीका गलता है हम ध्यान पर तो बैठ गया है मरा जी बस एक कंटा बैठना तो फिर उत्ते जाना फिर उत्ते वह पार्टी भी ओविए टेंट कर लिया है पार्टी तो उसे ती आंचे बटे बटे कर लिए कमते उत्ते ही हो गया और जहांगे शेरीर पहुंचे गा उत्ते पार्टी जो तो तो तिन कंटपह लें या पहुंचे चलो जी ससंग्च आगे पता नहीं ससंग किने बज़े खतम होएगा असी जाना सी गा किसे ने बुला ले ने है वो आना सी किसे ने बार-बार मेरी तरफ को देखे जाएंगे पता नहीं कदो भाई ये जगारा बोलेगी कदो चलना जाना हमने वो भी आएंगे घर में महमान आने वाले हैं महमान अरे एक वज़ी गया सुरेश का दो खतम होना है सादरिकार आना किसे ने उत्छे जाना सी गया तो तुमारा ये शरीर यहीं रहे गए मन तो तुम छोड़के ही आ गए हो तो ये शरीर क्या करेगा कभीर जी का कहना है मन दिया तहीं और ही और तंसंतन के संग तो कहे कभीर कोरीग जी और कैसे लागे रंग महापुर्षों की वाणी महापुर्षों के बचन वो हम पढ़ लेंगे सुन लेंगे लेकिन इतर से इतर पढ़े वो यहीं तक है सुनाने के लिए पढ़े और उसके बाद में खुद सब उच्छा जाए क्या पढ़ा था करती कुदी भूछ जाएगा क्यों कि वह पढ़ा तहां हो गुरु गुरु गुबिन सेमी जी ने एक बार इस बात को सिद्ध करने के लिए पहले कि अनुन बताया एक बहुत तेज कि अनुन बताती है कि जब हमने कोई बात को दिल से सुनना ही नहीं है हमने कोई बात को हिर्दे में उतारना ही नहीं है तो हम पर असर कैसे हो सकता है जो काम कर हो उतनी सी देर के लिए फिर तुम और वो बीज में यह नहीं है आज तक आज कल देखो और बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई है फोन लेके बैठेंगे हेलो थोड़ी देर बाद बात करेंगे तिर रस दिये अगर उस घर में वैसा नियम बन जाए हम कहते हैं आदे से ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी उन्होंने डैनिंग टेवल पे खाना रख दिया लेकिन जो उसका घर का मुखिया था उसने कहते हैं चाहे जितने भी फैमिली मेंबर है कहते हैं फोन रख दीजिए खाना खाये खाये खाना त्यार है उठाये लेकिन फोन नहीं एक जाना आई होगी आपके तौस में तो उसको जो है कम से कम और उसके हस्बें ने दो फोन रखे हुए है उने एक रख दिया वह उसे भी रख दो कम से कम खाना तो ढम से खालो खाने के समय में नहीं हमको भगदर बढ़ी रहती है अद्ध हो गई और हमारी तो भाषा भगड़ गई है गजब की भाषा हो गई है पहले कितने प्यार से एक शब्द बोला जाता था रसोई हम सही है गलत है ऐसा ही होता था है किया वोलते थे माचल में रसोडा जाजस्तान में रसोडा यहां सोई कि और दों का मद्धक्रा दो शिर्मी हूँदे विस्तवान प्यार किर्दूर आज हमने जो अजे अगा सारे के सार्त ही हूई ए ओश्पा में चेम रहता है और जो है वहीं बैट के रसोई में प्यार से खाना खिलाया जाता था रसोईयां बड़ी बड़ी होती थी और अब चलो अलग बैट के खालो और अब तो खाना खाते कालो हाँ बस मैं हमदा प्याँ फिर एक ग्राइंग खाली फिर कुछे होड़ा पौन बच गे एक कम से कम इसने हमको इतना अशान्त कर रखा है इस बिताले से डब्बे ने हद कर दी है सबसे ज़्यादा मुसीवत की जड़ ये फोन है जो काम कहीं नहीं हो सकता वो ये करवाद करके बिचा जएगा पहले समय में लड़कियों की शादी होती थी अगर माल लो परिवार में कोई समस्या है तो माईके वादों को चिठ्थी डालेंगे आठ दिन के बाद चिठ्थी पहुंचेगी वो जवाब देंगे आठ दिन लगके पन्रा दिन पता चला कब तक मामला शान्त होया अब पुरांत घल्टी बचती अगर में को चलती थी पहले रशोई और अब क्या बोलते हो इस दोनों का मतलब पता है कि चन का मतलब जा किच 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 होती रहती है मैं दाल नहीं खाने तर तू सब्डी नहीं कानी त ओर रहता है हमारी भाषा ही एस ही हो रही है त hep भाषा सेही यादे से ज्याला काम तो उनने हुदी खराबकर रखा है आपको पता होना चाहिए इस बाद का जब हम रसोई में प्यार से खाना बनाते हैं, भोग बनाते हैं, तो कभी भी एक तो रसोई को कभी खाली न छोड़ना, कुछ भी ना हो तो वहां थोड़ा सा पानी जिरूर करके रख देना, क्योंकि कई बार ऐसे होता है, देवी देवता, जहां प्यार वाली रसोई होती है, जहां प्यार वाली रसोई होती है, वहां पे फेरा डालते हैं, कभी-कभी पानी भी पीए और किच्चन में तो तो तुम खुद ही किच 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 करते रखते रखते हैं, पहले कितने प्यार से बोलते थे, माता जी, पिता जी, और अब मौम, मौम तो वोजो बंबक्ती वाली मौम होती है, जलती रहती है, और पिता को जीते जी मुता दिये, डैड, तो हम सब्सक्राइब क्या ये हमारी सब्देता सारी अंग्रेजियों ने बिगाड़ी है, और अंग्रेज सुधर रहें, और भारतिय बिगड़ी है, अद्ध हो गई, अंग्रेज मदर फादर पे आगए, धीरे-धीरे माता पिता पे आगए, और भारतिय बैट, अंकल, चाचा मिल गया, अंकल, मामा मिल गया, अंकल, जीजा मिल गया, सब को अंकल, अ कॢई वाला अंकल है चाचा वाला अंकल है मामा वाला अंकल है या कौन वाला अंकल है प्यारे एक तो हमको अपनी सब्धयता को अगर चाहो तो सुधार लो अच्छी बाद है किच किच छोड़ो, रस में आजाओ, रसोई में आजाओ, यह जो तुमारी किचन में किच किच हो, खसते हो ना, और यह दूसरा, जितना हम रसोई के अंदर, और इतन पा रखेंगे, उतना ही हमको मालिक का प्यार मिलता चला जाए, और गहीं हैं, आप सब के धरों में हमने कह किच हैगा देखा, खाना बनाते बनाते कड़ाही में उंगली मारी, अरे नमक तो मेलाओ थोड़ा का ओलाओगे, क्या है, यह आप लोग भी करते वैसे, यह जो न्यू जनरेशन हैं, उनकी मुंडियां तौम हिल देगें, क्योंकि उनके यह चलता हैं, पुराने लोग नही किरेंगे, उनके मुंडियां कम हिलेंगे, क्योंकि उनके यह ऐसे ही चलता है, और बड़ों की बात तो हमने सुनने नहीं होती, बड़ों की बात हम क्यों मानें, बड़े तो पागल हैं, उनके बात अकल ही बहाँ हैं, अकल तो सारी प्रवात्मा ने हमें दे रखी हैं, यह इस अपास पास ए Tam değer तो सौचती है कि हमारे इलावा तो और किसी के पास अकल है। अजे बुराप्वे वालों इके पास तो क्या है एक एसी दग्य ठागा के बड़े हो गया है। अजे पास तो अकल है। इनके बड़ी की ले ट्वालेट में थे उनके अटल है। अजे जो हमारा बड़ा धोखा है। बेशक हमारे बजूरत लोग पड़े ही खेना हो पर जो उनका एक्सपीरियंस है। उसका क्या है। हमें याद है। पुराने समय में हम लोग शाम के समय नाना जी होते थे वहां पंजाब। तो नाना जी के पाउस बैठना कहानियां सुननी। वकील मामा जी इसके हरिंदर के पापाने को पंचतंतर की कहानियां ला दे नहीं। और आजकल बेड़ा गरको यापर फोन दा। अगर एक परिवार के चार मेंबर हैं चारो अपनपना फूल लेके बैठेयां किसी को किसी कोई मतल होगी। क्या है यह प्यार है। यह कौन सी क्वालिटी का प्यार है हमारा। कभी हमारे मन के अंदर ये बाद नहीं आई कि जरा बैठ के मालिक के सामने किसी संत से या किसी अपने विजुरत से बैठ के आपस में बात्चीत करें कि गुर्माराजी कैसे हो उनका हाल बूछ लें तुम तो ठीक ही होगे तुम्हारा तो पर्मानें बात हमारी है और हम ठीक यह हम जानें कौन पर प्यारे हम को अपने आचार और विचार को बदलना हुगा अगर हम सही शक्दों में यह कहते हैं कि हम भक्ती करते हैं भक्ती किसको कहते हैं अचार यही बता दू किसको कहते हैं भक्ती हम तो की रहीं ना हमें पता किसको कहते हैं भक्ती स्वामी जी आंदे रहे तो यहारा तुसी जो है यही नीदा से पारे हो करती है किसको कहते हैं सिर नीचे करने को बड़ती कहते हैं भगती हिंदी में लिखते हैं तो उसमें को आधा आता है अगर आप वैसे पंजाबी में लिखोगे तो भगती पुरा-पुरा लिखा जाएगा भव में दो चीज़ें भै और भाव गव में यह काईगा गर्व गुमान जिसको हम गयासे कह देते हैं घंवन्ड और तीसरा ती ती का मतलब है प्यार वो यह कह रहे हैं कि भै और गर्व इन दोनों को छोड़के जो की गई पूजा होती है वो भगती कहलाती है हमारी भगती होती है घंवन्ड से भरी अगर हमने कहीं कोई भंडारा भंडारा कर लिया या कुछ कर लिया मैंने यह किया मैं यह मैं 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 कौन तरता है उसको क्या होता है प्यारे हमको अपने जीवन के अंदर अपने जीवन को यह जरूर दिन में नहीं तो रात को सोने से पहले यह जरूर नाप लेना चाहिए कि हमने आज दिन भर किया क्या है सुची जरूर बनानी चाहिए रादा स्वामे में यह बड़ी अच्छी चीज दिखाई है उन्होंने वह को देते हैं भुक्सी तो उसमें सारे दिन के काम को लेकर के रात को तुमको फिल करना होता है कि तुमने दिन भर क्या किया और कम से कम नहीं है 15 दिन की जब अपनी फाइल को पेपर को देखो गए तो कहीं तो शरम आई जाएगी अच्छा यह कुछ किया हमने मन के अंदर मैसूसता होती है और हमें तो यही नहीं समझ में आता हम चाहे आश्रम में रहें चाहे आश्रम में आते जाते रहें हमें ऐस क्यों लगने लगता कि यह तो एक ताइम पास करना या यह को काम है अब बढ़ रहें स्वामी जी महिने का सहसंग जाना तो है यह ऐसा नहीं यह सोच के रखो कि हमको गुर्मा राजी ने निमंत्रन दिया है कि आजाओ परम जाएगी यह मत सोचो कि हम मतलों हांसी यह जाना है या ऐसा ऐसा कुछ नहीं मन की अंदर हमको प्यारे एक भाव बनाना रहता है कि ताकि जो है हम अपने मन से उस मालिक के शिरी चर्णों में पहुंचे और फिर मन से यह नहीं कि मन पिछे का रचड़ या है उन्हों नाली लेके आना उसके बिना तुमारा कुछ भी होने व हटकाने की कोशिश भी करते हैं मान लीजिए अपने स्वामी जी है लेकिन एक बात ना प्यारे मुझे इतनी इस संसार की क्या करूं अच्छी है नहीं और बुरी कह नहीं सकते क्योंकि तो लो मेरा सिर्भ उड़ दो नहीं कि सांत अगर जिन्दा चल रहा हो तो सब फ़गवन पर घट हो गये हठте हो और जीता जांद सर्चा घए हर हर महाँ डेव ऌद गया आंगर तो जीता जागने पूस्ट dialogue जिन्दा चुवा तुमारे घर में ढुस आये तो देव उसका तच मरद डालोगे तो कहीं पंजरा हूं गई कुछ करोगे काहीं कुछ करोगे मार उसको मार चुड़ोगे अब पथर का अगर चुवा मिल जाए ओ गनपति महा देव कीजा हरा गई हरा ओम गनपति आए नमा गन गणपती आगे, गणपती आगे, जिन्दा वाले गणपती ना होता है, ऐसे ही, जिन्दा जब महापुरिश होते हैं, शरीर के अंदर, महापुरिश या माता पिता या बड़े बजुरक जो भी, जब तक वो शरीर में होते हैं, उनके साथ कीचा पानी करते रहेंगे, इनको बृत आश्रम में छोड़ तो इनके बास अकल नहीं है, यह हमको डाटते रहते हैं, यह ऐसे हैं, यह ऐसे हैं, यह जब मर जाते हैं तो, भंडारा, साथे मालिक चले गए, इना दाता है, जाने के बाद पिर हमुन की जाता है, स्वामी जी रहे, जीते जी खूब फीचातान सब जगा, खुब चले, खुब चले, और अब, आब सब याद करके रोपते हैं, यह थेत तब ता है कि खीचातानी के, वह हमारा भी है, हमारे साथ भी खीचातानी चलती रहती, चलती रहती, चलती रहती, फिर बाद में सब याद करें, प्यारे, बाद में याद करने से अगर कुछ सीख जा तो जिन्दा से सीख सकते हैं, कि मूर्थी क्या सिखाएगी, सिखा सकते हैं, क्या हिमाचल में है ऐसी कोई थियूरी, जिससे मूर्थियां बोल पड़ती है, कुछ शायद यहां की टेकनोलजी बहुत पास्ट चल लिए, है कुछ ऐसी टेकनोलजी, बद्धर का सांप चल पड़े काट लें, बद्धर का चुवा जो है, हम नवा पंजाब में थे तो एक और चुवे से मुझे याद आई, हम बच्पन में चाहे मेरा जीवन कैसा ही रहा, और हम नवा थे बड़े शगार थी, उजी कह रहा है, एक नवा चुवा था थोड़ा मोटा सा, काभू नहीं आता था, तो अब हमने क्या थिया, ये माचस की ड़बी, ये तो बड़ी वाली, अब चली पहली वह चोटी वाली होती है, चोटी ड़बी, तो चुवा फस गया जी पिंजरे में, चुवा था बड़ा, पूच बाहर चुवा अंदर, अब हमने क्या शैतानी की ऐसी माचस की जो नीजे, जिसमें टिलियां होती है, वह वाला खाना मिकाला, उसके एक पोने में छेद करके, उसमें बांदी डौरी, और उसके डौरी का दूसरा सिरा जो था, वह बांद दिया चुवे की पूच पे, अब चुवा छोड़ दिया, बज्जा भई अब बच्चों वाली बात तालीब जाने लगे, चुवा गाडी, चुवा गाडी, चुवा गाडी, चुवा गाडी, उसने अनाज भी डो दिया, प्तर के चुवे, सर बांद के देख पजा रहा है, प्यारे हमको अपने दिमाग की सोच को थोड़ा बहुत बदल लेना चाह भी थे लिग चाहिए या नहीं अगर बोलने में शरम आ रही है इसे और ऐसे बदलना चाहिए अधिक मास भी अब तो खत्म होने बादा है 16 अगस्त से यह भी खत्म हो जाएगा तो यह नहीं बारा महिनों में फिर बदलेंगे नहीं फिर चार साल बार अगले आएगा अधिकमाज फिर बदलेंगे कब बदलना है महा पुर्शों की निंदा करनी तो बहुत खराब है लेकिन उनकी जो सुन्न्निय वह उससे भी ज्यादा खराब अपने दादा गुरमाराजी के समय में एक बंदा उनको अक्सर कुछ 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 कहा है था जीते जी नहीं कोई पूछता है जीते जी है, सब के साथ हुई है फीचातानी, सब अपचारे मोदी ने क्या बगाड़ा, इस सब के साथ चलती है, तो उसने बहुत कुछ बोला दादा गुर्माराज जी को, लेकिन गुर्देव चुप रहे, कुछ नहीं बोले, तो सब को बुरा भी लग रहा था, कि माराज आप इसे कुछ कहते क्यों नहीं है, यसे क्या बोले जा रहा है, मालिक उने का कोई बाड़ा, उसे अंदरी अंदर खुंदक आ रही थी, इन्हें गुस्सा क्यों नहीं आ रहा, और गुस्सा दिलाने की गरह से, उसने इनके गुर्देव के उपर उंगली उठा रही, और उ उससे बुरा कोई ना होगा, अब उसे लग गया, कि हाँ यही है इनकी दुखतीन से, इसी सी हम इनको उतेजित करके गुस्सा दिला सकते हैं, फिर वो कुछ बोलने लगा, तो बस पास में एक वो जो है, बड़े वाले छुरे भी होते हैं, एक चोटी चाकू होते हैं, बड देंसे से प्रस कने मारी हो, तो जाओनी। caण अब शोर हयगी है, पेली कोई बुला हूँ है, अब ऑट फिर इस होग मैने भी होगा, प्लै में ग्रिभता रख, ऐक कर दो माइं अपने injection से अपनी गुर्देव की बात थेप Нभी सुन सकता था, अपने से प्लेब के अगे बुर्देव की बात बोलेगा तो वह मुझे से बरबाश, नहीं है मैंने काड़ दिया, यह लगाओ मुझे हट करें, मैं आप यह गरिप्तार करेंगे, वह हालदार, ठाणेदार, सब इनके जानकार थे, सेवक थे, बोले महाराज, आप खुद क्यों परगट हो रहे हो, बस कर तो हम बात को रफा रफा करते हैं, बहुत करो मुझे गरिप्तार, और वहाँ पर रहे हो, दोलेगा, करना क्या था, चलेगा जहाँ, वहाँ से भी कई भगतों को निकाला है, जिसने दिल से संगत की, उसने तो कुछ पा लिया, लेकिन अगर कोई उपर उपर से रहता रहा, उपर उपर से टाइम पास करता रहा, तो प्यारे फिर, आपी समझे लो, क्या होगा उसका, अगर दारू अंदर ही नहीं जाएगी, पीने वालों से पूछो, अगर वह अंदर नहीं जाएगी, तो क्या नशा होगा, अगर किसी ने पहले भी आई होए, तो बता सकता कि अग होए, अंदर, ऐसे ही, खाना, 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 हम करते रहें, खाना रखा हुआ है, और खाने को खाएना, भूख मिटेगी, अंदर हर चीज ले जानी पड़ती है, तो प्यारे, ज्यादा नहीं कहेंगे, एक घंटे के करीब और चुका है टाइम, इस से पहले कि तुम को खुद को लंगर बुलाने लग जाए, और तुम जाके खुदी वां टाक पक्ती पे बैठ जाओ, तो हम खुदी अपनी बाणी को विराम देंगे, प्यारे, अपने आचरण को हमको थोड़ा बहुत बदलना होगा, अगर हम सही शब्दों में थोड़ा सा आनंद चाहते ह क्योंकि अब कहीं पर विन्दा कर दी, कहीं पर भी कुछ कर दिया, एक याद आई बात है, वो कहके बाही छोड़ेंगे, बोलने है, चोटी से याद आई थी, एक वार की बात है, एक राजा का एक नियम था, कि राज महल में जब पूजा करके हटता था, उसके बाद में वो उसका एक लिमिट टाइम होता था, कि वहाँ पे बैड खड़ा हो जाएगा, और जो भी कोई आएगा उसको वो दे देता था, दान पता था, दो घंटे का नियम था, दो घंटे तक सब को मूँ मांगी चीज देता रहता है, और उसके पास जैसे दो घंटे पूरे हुए चला जाता था गुरसाल में, नियम था उसको, एक दिन की वात है, कि एक साधू बाबा उससे भीक्षा मांग में चले गए, लेकिन इतफातन उस वक्त जो है उसके गुरसाल का टाइम हो चुका था, वो वहाँ तो उसने राजा से भीक्षा मांगी, बाबा जी में, राजा बोला जिकता लाना, भीक्षा का टाइम अब, उन्होंने का जी आज कुछ देखते हो तो दे दो, मैं ऐसा साध मनी जो भागता पिरूगा, आज देता तो दे ले, लेकिन उसने मना किया, और साधू बाबा अड गये, तो उन्होंने जब दुवारा मांगी, तो के देखते संतों के साथ, किया हुए मजाग, बड़ा महेंगा भी पर जाता है, करो मन्जाग, मजाग से मना ही नहीं है, मजाग करो लेकिन मरयाबी तो मजाग, उसने मजाग समझो या गुस्सा समझो या क्या, उठाई वही भी बोलके चले आये तेरा दान कुख खले और करनी क्या थी वो अपनी छॉंपडे में आये उनने लीड को फैंट दिया अपने काम में लग गया कमंडल मंजा मंजा हो गया से कुछ समय बीता कुछ तो राजा शिकार खेलता खेलता कहीं उसी रस्ते में निकल गया और रास्ता भटड़गया आगे जाकर उसके साथी कहीं आगे पीछे हो बैते हैं और वो राजा जो था रस्ता भटड़गइगा वहीं महात्मा जी की जोपड़ी में पहुंच गया भाँ जाकर इस राजा को बड़ा अचंपा हो ज़सा कि उसने क्या इतनी लीद के अंबार लगे पड़े थे यह अहिको है नहीं। तो इतनी लीद यहां आई कहां से। आखिरकार राजा ने हिम्मत करके सादू बाबा से पूछी लिया, माहराज। यह वठाएं कि यहां आपके पास कोई भुड़साल नहीं है। यहां आपके पास कोई गोड़ी-गोड़ा नहीं है, तो यह इतनी लीद कहां से आई है, मातमा जी गोले, किसी राजा ने हमको यह दान में दी थी, तो दान तो दिया हुआ, बढ़ता है, यह भी बढ़ गई, उसे याद आया है, यह हर्कत तो मैंने ही की थी एक हुआ है, कहता है, फिर अब उस राजा को इस लीद को खत्म, कितने सारी लीद का होगा क्या, वहले, उसे खानी पड़ेगी, मेरे खाने के कमंडल में डाली थी, मुझे भी खाने के लिए लीदी ना तो यह राजा को खानी पड़ेगी, वहला महराज, मैं कैसे खाओंगा, बोली समझ में आई थी, मुझे भी तुने खाने के लिए दी थी, मेरे कमंडल में जो डाली थी, आने के लिए डाली थी, ओली महराज, कुछ उपाये, बताओ, यह जना कैसे खाया जाए, महत्मा जी ने कहां भी देख ऐसा है, तुम एक काम करो, जैसे भी तुम्हें हो सके, पूरी जनता जनार्दन से अपनी बेहद निंदा करवाओ, तो महराजाने का, हो जेगा काम खतम, वले हां, सब निंदा करें न, जैसे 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 तेर्मारी निंदा करेंगे, यह सारी लीद वो खालेंगे, काम खतम हो जेगा तुम्हें अब उसने क्या किया, सोचा कैसे करो, राजा ने जो है वो शर्बत रुआ अफजा लाल लाल होता है, उसकी बोतर पकड़ी, उसके पाणिया ने मिलाके तियार किया, और बोतर ले ली शराब हो लिए, और उसके अंदर मिलाया वो शर्बत गाव लिया, और साथ में अपनी जवान बेटी को लिया, रथ पे लेके अपना जनाज़ा फुदी निकाला, और जो भी देखे, हाई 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 हमारे तो राजा के बुद्धी कराव हो गई, हाई हाई देखना हो अपनी जवान बेटी को साथ लेके घूम रहा हो, शराब पीता घूम रहा है, साब लोगों ने उसकी बेहग निंदा भी, निंदा क जो धेर लगे हुए थे, वो सारी लीज खतम थी, अवी जनता, लेकिन वो जो असली वाली थी, जो कमंड़ में डाली गई थी, वो बच गई, राजा ने कहां, महाराज, ये कैसे खतम होगी, इस पो खतम किया जाएगा ना, ये कैसे खतम होगी, बहले हाँ, हो जाएगी, हो कि अगर कोई परमात्मा का परमभक्त तुमारी निंदा कर दे, ये लीज फिर वो खालेगा, तुपच जाएगा, तुपच जाएगा, तो बहले है, बहले है, इस समय ना, फलानी जैदा पर एक बुडिया माता रहती है, वो तुम उसके पास चले जाओ, और वो अगर तुम पुष्ट मोड़े बेश बधियु आहिं और बेश बदलके शाम के समय वहां पहुंचा माता के पास और माता को परनाम करके बड़े पयार से बोला माता कोई बात सुने हो वो बेटा कौन सी बात है तो कि राजा के रूप में होता तो शैद बात कुछ और बंती पर रूप बदला गुआ तो माता ने भी का बेटा कौन सी बात है कहता है अपने देश के राजा की कैसे बुद्धी भरेष्ट हो गई है जवान बिटी को लेगे घुम रहा शराव पी रहा है कैसे पूरे नगर में भूखता पी रहा है क्या हो गया हमारे देश के राजा को तो माता ने उसको ऐसे देखा उपर से नीचे तक उले ए राजन तेरी लीद तू खाएगा तो क्या सोच रहा है कि वो गंद मैं कांगे जो कुछ ऐसा करेंगा वैसा भरेंगा मुस्टे नीचे मुझे नीचे मुझे नीचे मुझे तू भड़ा रूप बदल के माता ने उका डाड़ाण के भगा दिया फिर गया वही पर महातमा जी के पास अब ले महाराज भूसने तो मुझे अब भड़ा भड़ा बदल के गया था पर बात नीच बनी महातमा जी ने का बेटा अब एक रस्ता है यह लिद उठा आपने इसको घर ले जा इसको बारी करके पीष पीस करके वर नममख में ला ले थोड़ा ने थोड़ा सा और खाने के साथ धोड़ा थोड़ा थो यहीं में किसी में टाल के खानी पड़े जी तो पेटा यह तुने मुझ को भी खाने के लिए जो साधार्म राजा की निंदा आज इसे भुद्ट नि पड़ती है तो अगर हम संट महापुर्शों की निंदा करेंगे तो उसका भुट्तान होगा या ना होगा डबल होगा एक चोड़ी करेंगा न उसको थोड़ी को सजा हो जाएगी तो वह बच जाएगा लेकिन अगर यक पुलिस करमचारी चोड़ी कर पर शीरा जागे चलो, तो प्यारे, संत महाँ पुष्यों की निल्दा कर्मी, हम आपको अपने आपको अधोगदी में डालने वाली बात है, डालना है नहीं डालना ये तो हम सब की उपर डिपेंडिकर तब तक हमें क्या करना है, तो ज्यादा नहीं कहेंगे प्यारे, आप के साथी गाणी को ब्राम देंगे बोले जैकारा बोले श्रीम मारारी बोल साचे दरवारी के नहीं भिवासी पत्वानी को